बायकॉट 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 इस शब्द ने कुछ महीनों से बॉलीवुड के लिए सोशल मीडिया से लेकर सिनेमा घरों तक आफत मचा रखी है। कोई भी नई फिल्म आती है तो उसका बायकॉट होना शुरू हो जाता है। हाल ही में रणबीर कपूर की ब्रह्मास्त्र फिल्म का बायकॉट जमकर हो रहा है, लेकिन रणबीर कपूर की किस्मत अच्छी रही कि फिल्म हिट हो गई। लेकिन इस बार बाइकॉट की रडार पर भारत के मशहूर और पॉपुलर singer jubin nautiyal भी लगातार ट्रेंड हो रहे हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें नया क्या है, क्यों Jubin अक्सर अपने गानों के कारण ट्रेंड करते रहते हैं, लेकिन इस बार मसला कुछ और ही है जो उनके करियर के साथ-साथ उनकी छवि पर भी दाग लगा सकता है। ट्विटर पर arrest jubin nautiyal बीते दिनों से पहले नंबर पर ट्रेंड कर रहा है। Jubin Nautiyal के नाम के इस हैशटैग पर हजारों ट्वीट्स किए गए हैं, जिसके जरिए सिंगर को गिरफ्तार करने की मांग की जा रही है। लेकिन आखिर ऐसा क्यों हो रहा है, तो आइए जानते हैं हमारी इस खबर के माध्यम से कि क्या पूरा मामला है और क्यों लोग singer jubin nautiyal की गिरफ्तारी की मांग कर रहे हैं। दरअसल बीते कुछ दिनों से Jubin Nautiyal का ट्विटर पर एक पोस्टर वायरल हो रहा है। पोस्टर में दिखाया जा रहा है कि 23 सितंबर 2022 को singer jubin nautiyal ह्यूस्टन में अपना शो करेंगे। लेकिन आप सोच रहे होंगे कि इस पोस्टर में तो ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन इस पोस्टर की वजह से Jubin Nautiyal के बाइकॉट की मेन वजह जुड़ी है। इस पोस्ट को शेयर करने वाले का नाम देख सकते हैं। इस पोस्टर को जय सिंह नाम के एक व्यक्ति ने शेयर किया है। इसके साथ रेहान सिद्दीकी नाम के एक व्यक्ति ने भी इस पोस्ट को शेयर किया है। बस इन्हीं दो नामों को देखकर भारत की जनता का दिमाग खिसक गया है और Jubin Nautiyal का बाइकॉट और उसकी गिरफ्तारी की मांग करने लगे हैं। लेकिन अब जानेंगे कि इन दो नामों के पीछे की क्या वजह है जो भारत की जनता इतने आक्रोश में है। Jubin Nautiyal के इस पोस्टर को लोग लगातार शेयर करते हुए यह दावा कर रहे हैं कि जय सिंह नाम का यह शख्स असल में भारत का मोस्ट वांटेड क्रिमिनल है। यूजर्स का कहना है कि शख्स का नाम जय सिंह नहीं बल्कि रेहान सिद्दीकी है। जय सिंह के नाम पर ही यह सारा बवाल खड़ा हो गया है। सोशल मीडिया पर दावा किया जा रहा है कि जय सिंह वह क्रिमिनल है जिसकी तलाश पुलिस 30 सालों से कर रही है। उस पर ड्रग्स तस्करी से खालिस्तान को सपोर्ट करने समेत कई गंभीर आरोप हैं। इसके साथ ही सोशल मीडिया यूजर्स यह भी आरोप लगा रहे हैं कि जय सिंह पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई से जुड़ा है। सोशल मीडिया पर तगड़ी फैन फॉलोइंग रखने वाले Jubin Nautiyal पर यूजर्स ने देशद्रोही होने तक का आरोप लगा दिया है। लोगों का कहना है कि Jubin देशद्रोहियों के कॉन्सर्ट करते हैं, यह देश के खिलाफ है और ऐसे में उन्हें गिरफ्तार करना चाहिए। इतना ही नहीं, Jubin के बहाने एक बार फिर यूजर्स को बॉलीवुड को घेरने का बहाना मिल गया है।
बहुत से लोग Jubin के अलावा अरिजीत सिंह का नाम भी इसमें घसीट रहे हैं। इन लोगों का कहना है कि अरिजीत ने भी जयसिंह नाम के शख्स के साथ कॉन्सर्ट किया था। अब देखना यह होगा कि यह मामला कितने आगे बढ़ता है और कितने लोगों को इसमें घसीटा जाता है। लेकिन जुबिन नौटियाल के इस पोस्टर के पीछे आपकी क्या राय है, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। और ऐसी ही खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।